Hello friends, welcome to our YouTube channel Study Noesis. Friends, जैसे कि आपको पता है कि शिक्षा विभाग के तहत समग्र शिक्षा में 624 वोकेशनल ट्रेनर की भर्ती दिसंबर तक की जानी है। इसके लिए नवंबर में पॉसिबिलिटीज़ हैं कि नवंबर में इसके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट होगा और उसी टाइम इसका जो है इंटरव्यू भी कंडक्ट किया जाएगा। इन 624 वोकेशनल ट्रेनर्स की 15 ट्रेड्स में भर्ती की जानी है। इन ट्रेड्स में भर्ती के लिए Eligibilty Criteria क्या है ये जानने के लिए हमारे पास बहुत सारे व्यूवर्स के मैसेज आए थे, इसीलिए हमने आज का ये सेशन आपके लिए बनाया है कि जो 15 ट्रेड्स हैं उनमें आपके पास एजुकेशनल जो है आपकी जो है वो क्राइटेरिया क्या रहेगा और आपका एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, तो ये सब जानेंगे आज के सेशन में। आइए चलते हैं आज के सेशन पर।
सबसे पहले बात करते हैं एग्रीकल्चर ट्रेड की। एग्रीकल्चर ट्रेड में जो क्वालिफिकेशन है वो आपके पास होनी चाहिए post graduation in agriculture, agronomy, horticulture from a recognized institute और a university with at least 1 year work experience. आपके पास इन डिग्रीज के साथ साथ, यानी कि एग्रीकल्चर में हो गया, एग्रोनॉमी में होगी, हॉर्टिकल्चर में होगी, इसके आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए। दूसरा है कि आपके पास एक साल का, 1 ईयर का एक्सपीरियंस है वो मस्ट होना चाहिए। जब भी आप, जब आप, अ, अप्लाई करोगे तो आपको उसमें ये ज़रूर मेंशन करना पड़ेगा कि आपके पास 1 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है। अगर आप नहीं डालोगे उसमें, जब आप अप्लाई करोगे तो वो, अ, बाद में जब स्क्रूटनी होगी तो आप, अ, ऑटोमेटिकली उस स्क्रूटनी से बाहर हो जाओगे, यानी कि फिर हो सकता है कि आपको एग्ज़ाम के लिए भी कॉल ना आए। इसलिए जब भी आप अप्लाई करोगे तो बहुत ध्यान से आपने अप्लाई करना है, आपने अपनी क्वालिफिकेशन सही भरनी है और जो रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस है वो भी आपको इसमें ज़रूर डालना है। मिनिमम, अ, कॉम्पिटेंसी है जो कि रिक्वायर्ड होती है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल क्योंकि आपको पढ़ाना है, अ, बेसिक कंप्यूटिंग स्किल्स आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। इसके लिए जो एज लिमिट है वो है 18 टू 37, ये जनरल के लिए है। रेस्ट जो है वो एज़ पर, अ, गवर्नमेंट नॉर्म्स है, इसमें 5 साल तक की रिलैक्सेशन मिल जाती है जो भी गवर्नमेंट के नॉर्म्स है उसके मुताबिक। एज लिमिट का जो क्राइटेरिया है वो लगभग सभी में एक जैसा ही है, 18 से 37। टूरिज्म में थोड़ा अलग होता है, वो हम आपको आगे बताएंगे। दूसरा हमारे पास जो ट्रेड है वो है ऑटोमोटिव। इसमें आपके पास कौन सी डिग्री होनी चाहिए? Automobile engineering, mechanical engineering from a recognise institute और a university with at least 1 year experience of teaching, और वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। या तो आपको टीचिंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए इन सेम फील्ड, या फिर आपके पास इसी फील्ड में एक साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। या आपके पास क्या होना चाहिए? Diploma in automobile engineering, mechanical engineering from a recognise institute और a university with at least 3 year work और टीचिंग एक्सपीरियंस। यहाँ पर अगर आपके पास डिप्लोमा है, डिप्लोमा होने की स्थिति में आपका जो एक्सपीरियंस, रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस है वो बढ़ जाता है, वो 3 साल का है। अगर आप डिग्री होल्डर हो, यानी कि प-, अगर आपके पास डिग्री है, अ, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, तो आपको सिर्फ 1 साल का वर्क एक्सपीरियंस या टीचिंग एक्सपीरियंस होगा तो भी चल पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास सिर्फ डिप्लोमा है तो डिप्लोमा होने की स्थिति में आपके पास 3 साल का वर्क एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं होगा कि आपने डिप्लोमा किया है और आप 1 साल का एक्सपीरियंस दिखा रहे हो, फिर आप उम्मीद कर रहे हो कि आपको, अ, एग्ज़ाम के लिए कॉल आएगा या इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा, तो ऐसा नहीं होगा। तो ये भी आपने ध्यान रखना है। मिनिमम कॉम्पिटेंसी इसमें भी वही है, आपके पास इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए। ये सभी में रिक्वायर्ड होती है क्योंकि आपको टीच करना है, बच्चों को पढ़ाना है, आपको, अ, आप ट्रेनर के तौर पर वहाँ पर जो है डिप्यूट किए जाओगे तो आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल है, और ओरल हो या रिटन हो, दोनों बहुत अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि आपको डेटा से रिलेटेड काम भी करना पड़ता है, तो आपको बेसिक कंप्यूटिंग स्किल भी उसमें आनी चाहिए, ठीक है। एज क्राइटेरिया आपका 18 टू 37 है, बाकी as per relaxation as per government rules है, ठीक है। हेल्थ केयर में क्या चाहिए आपके पास, B.Sc. Nursing होनी चाहिए या Midwifery 4 इयर्स और 3.5 year Diploma in GNM with 1 year experience. यहाँ पर आपके पास क्या होना चाहिए कि 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए अगर आपके पास डिप्लोमा है, ठीक है। ये 1 ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होता ही है। और B.Sc. Nursing होनी चाहिए या तो, या Midwifery 4 इयर्स या फिर 3.5 साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, ये हेल्थ केयर के लिए है। बाकी आपके पास वही है, आपकी इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए। एज क्राइटेरिया आपका सेम है और ये 1 जनवरी तक आपका काउंट होता है। किसी भी एग्ज़ाम के लिए जब आपने देखा होगा कि आप स्टेट पीसीएस के लिए या किसी और भी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करते हो तो जो आपकी एज काउंट होती है वो टिल 1 जनवरी तक काउंट होती है। तो यहाँ पर भी जो क्राइटेरिया है एज काउंट करने का वो आपका 1 जनवरी ही रहेगा। IT ITS की बात करते हैं, Bachelor of Engineering Technology in Computer Science Technology और Master of Computer Application यानी कि MCA और Master of Science Computer Science और Master of Science Information Technology और DOEACC बी लेवल सर्टिफिकेट। ये अगर डिग्रीज आपके पास हैं या बी लेवल का आपके पास सर्टिफिकेट है DOEACC का, तो आप अप्लाई कर सकते हो। नॉलेज ऑफ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट आपसे उम्मीद की जाती है ये कि ये आपको होनी चाहिए अगर आप कंप्यूटर, उम, आपने पढ़ा है। IT ITS के लिए अगर आप ट्रेन, ट्रेनर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये आपको नॉलेज होनी चाहिए। The candidate should have a minimum 1 year experience required है आपका इन सेम जॉब रोल, ठीक है। He should be able to communicate in English, should have knowledge of equipment, tools, material, safety, health and hygiene. 18 से 37 साल आपका एज क्राइटेरिया है और ये एज भी आपकी 1 जनवरी तक ही काउंट होगी, ठीक है।
रिलैक्सेशन यहाँ पर एज पर गवर्नमेंट रूल्स है, ठीक है जी। नेक्स्ट है रिटेल, ग्रेजुएट और diploma in retail management, PG diploma in marketing with at least 50% marks and 1 year teaching work experience. अब आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपको एटलीस्ट उसमें 50% मार्क्स आपके होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कर, कर सकते हो। अगर आपने पीजी डिप्लोमा किया है मार्केटिंग में लेकिन आपके, आपके जो मार्क्स हैं वो 48 या 49% है या 50% से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये बात आप पहले क्लियर कर लें। उसके बाद है आपका preference given to higher education, अगर किसी के पास है तो उसको प्रेफरेंस दिए जाए, प्रेफरेंस इसमें मिलेगी MBA in retail marketing और PG diploma in retail marketing, MBA marketing major and HR minor, ठीक है जी। इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए आपके पास, टेक्निकल कॉम्पिटेंसी होनी चाहिए आपके पास, जैसे मार्केटिंग की आपको नॉलेज होनी चाहिए, प्रमोशन, स्टोर मेंटेनेंस, जो भी रिक्वायरमेंट होती है रिटेल की वो आपको आनी चाहिए, ठीक है। 18 से 37 साल यहाँ भी एज क्राइटेरिया यही है। फिजिकल एजुकेशन की बात करते हैं, post graduation in physical education from a recognized institute और a university with at least 1 year teaching experience. Effective communication basic skill आपके पास होनी चाहिए। एज क्राइटेरिया यहाँ पर भी सेम है। अब बात प्राइवेट सिक्योरिटी की करते हैं। Graduate in any discipline with at least 1 year work teaching experience in security और certificate course of assistant security officer ASO conducted by directorate general resettlement और train the trainers course conducted by security knowledge and skill development council SKSDC with 2 year of experience. ये आपका अगर आप प्राइवेट सिक्योरिटी में अगर लगना चाहते हो तो यहाँ पर जो है आपके पास ये आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। Ex serviceman who have rendered at least 10 year of services in the armed force are exempted from the, uh, experience clause, ठीक है। तो जिन्होंने uh, आर्मी में काम किया है जो कि एक्स सर्विसमैन है और 10 साल की जिन्होंने सर्विस दी है आर्म्ड फोर्स में, तो उनके लिए ये वाला क्राइटेरिया लागू नहीं होता, यानी कि 2 साल का जो एक्सपीरियंस है इन सिक्योरिटी का, अ, वो आपके ऊपर लागू नहीं होता। इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए, बेसिक कंप्यूटर आपको आना चाहिए, टेक्निकल कॉम्पिटेंसी आपके पास होनी चाहिए और एज क्राइटेरिया यहाँ पर भी यही है। यहाँ पर भी आपको एज पर जो गवर्नमेंट के रूल्स हैं उसके मुताबिक आपको रिलैक्सेशन मिल जाती है एज में। नेक्स्ट है telecom sector, bachelor of engineering technology in electronics and communication engineering, additionally should have done a diploma और certificate course in optical fibre communication, ठीक है जी। A minimum 3 year experience in the same job role, यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो 3 साल का आपसे मांगा गया है। The candidate should have a minimum 3 year work experience in the same job role. He should be able to communicate in English, local language. He should have knowledge of equipment, tools, material and other जो safety, health and hygiene, right. So, यहाँ पर एज क्राइटेरिया यहाँ पर भी सेम है। टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी की हम बात करते हैं। Diploma degree in hotel management from a recognized institute university with at least 3 year work teaching experience in food and beverages service including 1 year as supervisory capacity in a classical hotel और फैसिलिटी मैनेजर कंपनी। ठीक है जी। इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल वो आपके लिए रिक्वायर्ड होती ही है। यहाँ पर जो आपका एज क्राइटेरिया है ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एज क्राइटेरिया बाकी ट्रेड से बिल्कुल अलग है। अबाउट 24 इयर्स, यानी कि आपकी जो एज है वो 24 साल से आप ऊपर होने चाहिए। बाकी में आपने देखा है कि 18 से 37 साल का एज क्राइटेरिया रखा गया है सब में, लेकिन अगर आपको टूरिज्म ट्रेनर के लिए अप्लाई करना है, ट्रेनर की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, तो आपकी एज 24 साल से ऊपर होनी चाहिए। ठीक है, 1 जनवरी की जो डेट है उसमें आपकी जो एज है वो 24 साल से ऊपर होनी चाहिए। ठीक है, एज रिलैक्सेशन इसमें भी प्रोवाइड की जाती है as per government rule. B F S I यानी कि banking financial services and insurance में क्या है, post graduation in commerce management finance from a recognized institute university with at least 1 year work experience और M B A finance from a recognized university और एम कॉम। ठीक है, effective communication skill, basic computer skill, 18 से 37 साल आपकी एज, और छूट जो है आपको एज में as per relaxation by government rules. Apparel made up and home furnishing, इसमें आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। Post graduation in textile and clothing और relevant area from a recognized institute और university with at least 1 year experience in teaching और work in textile and clothing. ठीक है जी। नेक्स्ट, अगर आपके पास ये नहीं है और bachelor in fashion technology from the recognized university with 1 year professional experience of apparel designing and production, अगर आपने इन दोनों में से कुछ एक किया है तो आप एलिजिबल हो। ये दोनों भी नहीं किए तो आपके पास तीसरा ऑप्शन है 3 year diploma in apparel designing and production after 10th with 3 year experience of apparel designing and production और graduation with 1 year PG diploma in fashion designing along with 3 year experience from apparel designing and production. ठीक है जी। सर्टिफिकेट और industrial training institute in computer aided embroidery and designing, cutting and sewing, ठीक है, dress along with C I T S craft instructor training scheme. इन 1 2 3 4 5, ये 5 ऑप्शन आपके पास है। 5 ऑप्शन में से अगर कहीं एक, एक का क्राइटेरिया भी आप फुलफिल करते हो 5 ऑप्शन में से, तो आप अपैरल के लिए जो है ट्रेनर के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर जो कॉम्पिटेंसी है वो यही है कि आपके पास कम्युनिकेशन स्किल आपकी अच्छी हो, बेसिक कंप्यूटर स्किल हो, 18 से 37 साल आपकी एज हो, एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी अगर आप एलिजिबल हो तो।
नेक्स्ट है beauty and wellness, diploma in cosmetology, beauty therapy, beauty culture from a recognise institution और आपके पास एक साल का वर्किंग या टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए ब्यूटी एंड वेलनेस में रिलेटेड फील्ड में। Effective communication, basic computing skill, age relaxation as per government rule, अठारह से सैंतीस साल आपकी एज होनी चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड हार्डवेयर में B E B tech in electrical, electronics, telecommunication with one year experience in relevant field, ये आपके पास होनी चाहिए। Additional diploma certificate in control panel wiring, ठीक है जी। The candidate should have one year experience, यहाँ भी आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपके पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए और अदर जो नॉलेज होती है इंग्लिश लोकल लैंग्वेज वो आपको होनी चाहिए और नॉलेज ऑफ इक्विपमेंट टूल्स, ये सब चीज़ें आपके पास होनी चाहिए जो कि बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। अठारह से सैंतीस साल यहाँ भी आपकी एज है। प्लम्बिंग में क्या है, B tech in civil, mechanical, agriculture engineering from a recognise institute university with at least one year आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, टीचिंग एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस, या फिर आपके पास होना चाहिए diploma in civil, mechanical, agricultural engineering with two year work teaching experience, ये आपके पास होना चाहिए। बाकी effective communication skill, basic computing skill, अठारह से सैंतीस साल आपकी एज होगी। ये हमारे पास फूड प्रोसेसिंग का अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, वो हम आपको उपलब्ध करवा देंगे अपने नेक्स्ट सेशन में या आपको कमेंट बॉक्स में उसकी डिटेल दे दी जाएगी। तो ये हमारे ट्रेड्स थे। बहुत सारे हमारे व्यूवर्स थे वो जानना चाह रहे थे कि क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है और एज क्राइटेरिया क्या है। तो ये थी हमारी जानकारी Eligibilty Criteria को लेकर। हमने बताया कि आपका एज क्राइटेरिया क्या रहता है और आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या रहता है। इसमें कुछ अगर चेंज होता है तो वो भी हम अपडेटेड सेशन आपके लिए लेकर आएंगे। अगला सेशन देखने के लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। जैसे ही कोई नई नोटिफिकेशन इस, इन पोस्टों से रिलेटेड आएगी तो वो भी हम आपको बताएंगे। अभी ऐसी उम्मीद है कि पंद्रह अक्टूबर के बाद ये प्रोसेस शुरू होगा और नवंबर में जाके जो है वो एग्ज़ाम होगा। नवंबर में एग्ज़ाम होने का मतलब है कि नवंबर में ही इस, इन पोस्ट को एडवर्टाइज़ भी किया जाएगा और ये पोस्ट जो है ट्रेड वाइज एडवर्टाइज़ होंगी, कंपनी वाइज एडवर्टाइज़ होंगी। अभी तक सिर्फ इसमें इतना हुआ है कि कौन से स्कूलों में कौन सा ट्रेड आया है और कितने ट्रेड्स में कितने जो है वो ट्रेनर की भर्ती की जाएगी। तो टोटल जो है छः सौ चौबीस ट्रेनरों की भर्ती की जाएगी पंद्रह ट्रेडों में। तो वो हम सेशन आपके लिए बना चुके हैं। ये हमारा एलिजिबिलिटी बेस्ड सेशन था। जैसे ही कोई नई जानकारी इसमें अपडेट हमारे पास आता है वो हम आपके लिए जल्द से जल्द सेशन लेकर आएंगे। Thank you so much.